हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है कर्नल अमरदीप और आप देख रहे हैं the Winning Edge डिफेंस। इस चैनल पर हम आपको देते हैं Sainik school, military school, RIMC और नवोदय विद्यालय के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोचक जानकारी। वो जानकारी जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वो जानकारी जो आपको अपने बच्चे के बारे में जो उसका भविष्य आप प्लान कर रहे हैं, उसका करियर प्लान कर रहे हैं, उसमें डिसीजन लेने में हेल्प करती है। <coughs> ये जानकारी इसके साथ आप अपने दिमाग का प्रयोग करना है, उसके बाद आपने इस जानकारी का इस्तेमाल करना है। सबसे पहले सैनिक स्कूल्स के बारे में जो भी आप जानना चाहते हैं तो सैनिक स्कूल सोसाइटी की जो वेबसाइट है Sainik school society dot I N, इस प्रकार आप सर्च करेंगे सैनिक स्कूल सोसाइटी। जब यहाँ पर बटन को क्लिक करते हैं ये सैनिक स्कूल सोसाइटी का वेब पेज खुल जाएगा। और जब ये आर स्कूल्स पे जाते हैं, होम है, अगर होम पे चल जाएंगे तो होम पेज खुल जाएगा, ये इस प्रकार का आएगा। लेकिन आपने कहाँ जाना है, आर स्कूल्स में जाना है। जब आप एडमिशन, जब अभी आएगा इसमें एडमिशन वाला, तो तब एडमिशन के बारे में सारी जानकारी आपको इस एडमिशन पोर्टल से मिलेगी। और यहाँ पर पूरे जो 33 सैनिक स्कूल्स हैं सबके लिंक बने हुए हैं, जिसको आप क्लिक करके उस पर्टिकुलर स्कूल की वेबसाइट पर जा सकते हैं। अब स्कूल से आप क्या-क्या जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं, मैं एक किसी भी एक स्कूल पे क्लिक करके आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने जैसे अमरावती नगर पे क्लिक किया तो ये अमरावती नगर के जो सैनिक स्कूल की वेबसाइट है वो खुल गई। अभी आपने अपने आप इसको इंटरनेट पे सर्च करना है। ये तो जेपीजी आ गए, जेपीजी नहीं चाहिए अपने को। <coughs> सैनिक स्कूल अमरावती नगर आपने करा तो ये सैनिक स्कूल अमरावती नगर जो है तमिलनाडु में वो खुल गया। और यहाँ पर देखेंगे बहुत सारा मेन्यू आया हुआ है यहाँ पर। अब क्या आपको चीज़ें जानकारी है, बहुत सारे सैनिक स्कूल से नहीं बताया कि उनका एनडीए का सिलेक्शन रेट क्या है, लेकिन यहाँ फीस की डिटेल्स दी हुई है उन्होंने। तो जब आप फीस की डिटेल पे चेक करेंगे तो यहाँ पर फीस आ जाती है कि इनका जो ईयरली बेसिस अमाउंट है 874846 है और हाफ ईयरली अमाउंट है 48316, दो उसमें पे सकते हैं। इन एडिशन टू that और आपने क्या करना है, डाइट मनी पे करना है, क्लोथिंग फीस पे करनी है, कॉशन मनी पे करना है, पॉकेट मनी पे करना है। मिसलेनियस ये बयालीस सौ रुपये है to be paid in first year पर, to be paid in the first year per annum and for the subsequent year at the beginning of each year. तो ये इन्होंने सारी फीस की यहाँ पर डिटेल दी हुई है। अब जब मैंने इनकी साइट को सर्च किया Scholarship, तो Scholarship इसमें नहीं निकल कर आई। दूसरा एक और स्कूल का मैं आपको बताता हूँ जो हमने फीस का सर्च किया है, तो ऑनलाइन फी पेमेंट, ये सैनिक स्कूल बालाचड़ी ने बहुत सारा डिटेल दिया हुआ है। जब बालाचड़ी में जाएंगे तो यहाँ पर इनका फी वाला जो है ये भी बंद कर देते हैं, <clears throat> ये भी बंद कर देते हैं। ये फीस सर्कुलर है बालाचड़ी का। ये सर्कुलर आप डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पर सेव का ऑप्शन है, यहाँ पर दिया हुआ है। आपने एक इंस्टॉलमेंट में अगर पे करना चाहते हैं तो one lakh forty three thousand five hundred rupees इनका साल का चार्ज है। दो दस अप्रैल दो हज़ार तेईस को पे करना था। अगर कोई दो दो इंस्टॉलमेंट में पे करना चाहते हो तो पहली इंस्टॉलमेंट थी ninety five two eighty five and second instalment है forty eight four one five. कई पेरेंट्स का था कि नहीं हमसे पूरी फीस मांग रहे हैं, तो आपने स्कूल की वेबसाइट पे जाके चेक करना है। अगर इस प्रकार दो इंस्टॉलमेंट में पे करने की सुविधा है तो आपके पास जब बच्चे का एडमिशन होगा, ये दस अप्रैल से पहले पे होना था। दूसरा जो इंस्टॉलमेंट है वो तीस नवंबर को पे होगा। कई हैं जिन्होंने बिल्कुल इक्वल इंस्टॉलमेंट में बांटा हुआ है, वो आपको अलग अलग स्कूल की वेबसाइट पे जाकर चेक करना पड़ेगा। और इन्होंने इसका ब्रेकडाउन दिया हुआ है, एक्स्ट्रा मैसिंग क्या है, क्लोथिंग, वॉशिंग चार्जेस सब दिया हुआ है। अब कह रहे हैं दो ही स्टेट हैं जो दूसरी स्टेट में अगर उनका बच्चा पढ़ रहा है, वो एक बिहार स्टेट है और दूसरा है डिफेंस Scholarship. जो डिफेंस वाली है उसके बारे में बताएंगे Scholarship किस प्रकार से, उसका इन्होंने दिया हुआ है कि क्या आपने करना है। The Bihar state scholarship holder defence should submit documents. पंद्रह जुलाई से पहले अपने डॉक्यूमेंट अपने सबमिट करने हैं, जिसमें आपका पे सर्टिफिकेट और ये सब जो इनकम सर्टिफिकेट है वो बनवाना पड़ता है। अब blank option certificate available, option certificate आपका दिया हुआ है स्कूल की वेबसाइट पे, वो आप जाके चेक करें। तो मैं चाहता हूँ ये दिखाने का पर्पज़ ये है कि 33 सैनिक स्कूल्स हैं, 33 के 33 सैनिक स्कूल्स का इस प्रकार के वीडियो अगर एक में डाला तो तीन चार घंटे का वही वीडियो बन जाएगा। आपका जो भी है, मैंने आपको तरीका बताया कि सैनिक स्कूल सोसाइटी की वेबसाइट पर जाएं, अपने दिए हुए सैनिक स्कूल को बारे में सर्च करें। अगर कोई जानकारी नहीं है तो दस रुपये खर्च करें, ऑनलाइन आरटीआई एप्लीकेशन डालें, आपको Sainik School Scholarship के बारे में कैसे फीस पे की जाती है उस सब का जवाब देगा और पक्का देगा, क्योंकि ओपन डोमेन वाली इंफॉर्मेशन है। अब केवल बालाचड़ी का जो हम है ये स्ट्रक्चर डिस्कस करते हैं। गुजरात स्टेट Scholarship क्या कह रही है, इनकम स्लैब पर एनम, अगर अगर आपकी चालीस हजार रुपये साल इनकम है तो आपका Scholarship अमाउंट है जनरल एंड ओबीसी कैटेगरी के लिए, तो आपको पंद्रह हजार रुपये Scholarship मिल रही है। अगर चालीस हजार एक से लेकर साठ हजार रुपये साल की इनकम है तो साढ़े सात हजार रुपये। अगर आपकी पर एनम <clears throat> साठ हजार से ऊपर है इनकम तो आपको कोई Scholarship नहीं मिलेगी। S C S T category के लिए अगर आपकी इनकम एक लाख है तो आपको पंद्रह हजार रुपये Scholarship मिल रही है, एक लाख से दो लाख तक साढ़े सात हजार रुपये, और दो लाख से ऊपर जो है अगर इनकम तो आपको कोई Scholarship नहीं है। इंसेंटिव फॉर ज्वाइनिंग एनडीए, अब जो बच्चा एनडीए में जा रहे हैं उनको इंसेंटिव दे रहे हैं। Reimbursement of tuition fee excluding scholarship assistance from six to tenth by government of Gujarat. तो गुजरात के जो बच्चे जो वहां से एनडीए चले जाते हैं उनको पूरी ट्यूशन फी जो उन्होंने अपने फी डिटेल में दिया हुआ था वो पूरी की पूरी वो चल जाएगी, और वन टाइम कैश अवार्ड भी दिया हुआ है। बहुत अच्छा आ, मुझे इनका वो लगा। Free education policy from this financial year, government of Gujarat has announced free education policy. Under this scheme, all Gujarat domicile cadet who were studying in government primary schools, non-government aided primary schools under Tribal Development Department of Gujarat prior to joining Sainik School Balachadi are eligible for education in free uh, Sainik School uh, education from class six to class twelve. कल व्हाट्सएप पे मेरे से एक भाई साहब की बात हो रही थी, <clears throat> वो मुझे मेरे ख्याल से यही बताना चाह रहे थे, उनको मैं जवाब नहीं दे पाया, तो अभी अच्छा हुआ मैंने ये स्क्रॉल कर लिया, मुझे जवाब मिल गया। तो ये आपको पक्का पता करना है कि डोमिसाइल जो है गुजरात के रहने वाले जो कि गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल में पढ़ रहे हैं, non government aided private primary school, school under social justice and empowerment department, school under tribal, इन सब स्कूलों के बच्चे ही। अब इसमें जवाहर नवोदय विद्यालय शामिल है कि नहीं हम सीधे नहीं बता सकते, लेकिन मुझे लगता है क्योंकि वो गवर्नमेंट एडेड जो हैं स्कूल्स हैं उसके अंदर में आता है, तो इनको वहां पर ट्यूशन फी नहीं देना पड़ेगा। लेकिन जब हमने ट्यूशन फी बोल दिया है तो ट्यूशन फी के अलावा जो बाकी फीस थी, जो मैंने फी आपके उसमें बताया था, वो इनको देना पड़ेगा। तो बहुत अच्छा हो गया। अब यह है food subsidy to Gujarat domicile cadets. Food subsidy of fifty two rupees fifty paise for two ninety five days to Gujarat domicile cadet को मिलेगा पंद्रह हजार चार सौ छियानवे रुपये साल के अंत में मिलता है, अगले साल की फीस में एडजस्ट हो जाता है। तो ये इन्होंने Scholarship है बालाचड़ी की। इस प्रकार हर एक जो sainik स्कूल है उसकी जो Scholarship का तरीका अलग अलग है। आप आरटीआई एप्लीकेशन डालें और स्कूल से जो भी आप जानकारी पाना चाहते हैं आप ले लें। अब दूसरा एक Scholarship है डिफेंस Scholarship बाय एमओडी, ये तो सब जानते ही हैं। जो अदर रैंक्स एंड एनसीओस के बच्चे हैं फुल Scholarship है, उनको बत्तीस हजार रुपये साल की Scholarship मिलती है। वार्ड ऑफ जेसीओस को हाफ Scholarship मिलती है सोलह हजार। ऑफिसर्स के बच्चों को कोई Scholarship नहीं मिलती है। आप वो किसी भी S C S T OBC में हो सकते हैं ऑफिसर्स, आपको Scholarship नहीं मिलेगी। अब fifty percent central assistance by MOD. अब जैसे बताया था गुजरात स्टेट वाले जो जिनको फुल Scholarship मिली थी पंद्रह हजार रुपये, उनको फुल Scholarship होल्डर को दो हजार रुपये और देती है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। हाफ वालों को एक सौ पच्चीस रुपये देती है। अब एक सौ पच्चीस रुपये से क्या आएगा वो मैं नहीं उस पर वो करूंगा। Incentive for joining tuition fees for joining NDA बता दिया। Sharing of burden by MOD to reduce financial burden of parents, Ministry of Defence is providing sharing of burden to all cadets. ये सभी कैडेट्स के लिए लागू है, सभी सैनिक स्कूल्स में लागू है। फूड सब्सिडी भी जनरली सभी सैनिक स्कूल में सभी कैडेट्स के लिए लागू है, लेकिन ये जो ग्यारह हजार आठ सौ अट्ठाईस रुपये शेयर बदली होता रहता है, लेकिन तकरीबन ग्यारह से बारह हजार रुपये साल में आपको दिए जाते हैं। एक और सैनिक स्कूल को हम देखते हैं जो सैनिक स्कूल है बीजापुर। इनकी Scholarship स्कीम है liberal scholarship on the base of merit cum means basis provided by government of Karnataka. Merit cum means मतलब अगर आपकी आय भी कम है, लेकिन ये नहीं कि आपका बच्चा बिल्कुल नालायक वाले नंबर ला रहा है, उसके नंबर भी साठ सत्तर परसेंट से ऊपर होने चाहिए। ये जानकारी आपने लेनी है। तो कह रहे हैं अगर तेरह हजार रुपये प्रति माह से आपकी इनकम कम है बीजापुर में, और ये कह रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका दे रही है scholarship are provided based on fifty percent means का merit income slab fifty percent of the total available scholarship. तो 50% आपको इनकम पे मिलेगी, 50% जो इसका हिस्सा है कितनों को मिलेगी वो आपका इनकम प्लस आपका जो परफॉर्मेंस है उस पर मिलेगी। तो 13,000 अगर आपकी इनकम है तो इतना आपको मिल रहा है। Full scholarship, diet charge and clothing charges मिल रहा है तो 49,687। ये सारी डिटेल जो हैं एक्स सर्विसमैन, अब ये सर्विंग पर्सनल एक्स सर्विसमैन, यहाँ मेरे को भी डाउट था कि क्या सर्विंग एनसीओज को ही डिफेंस Scholarship लागू है, नहीं, यहाँ पर दिया हुआ है serving personnel oblique ex serviceman को भी Scholarship लागू है। आप बीजापुर की साइट पे जाएं, उसके बाद आप पक्का पता करें। उसके बाद है central share of parents burden of for Karnataka domicile. अब जो सेंटर वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस मैंने कहा था दे रहा है, अगर आप फुल Scholarship वाले हैं तो 2000 रुपये वो देंगे, 3/4 Scholarship है तो 1062 मिलेगा और हाफ Scholarship है तो 125 रुपये मिलेंगे। Incentive to the cadets who join NDA oblique TS, यहाँ टीएस भी आ गया, वहां पर <laughs> बालाचड़ी में खाली एनडीए लिखा था। Reimbursement of actual tuition fees paid for classes 11th and 12th only. तो मैंने क्या बताया इस पूरे वीडियो में कि जो फीस है हर सैनिक स्कूल का फीस स्ट्रक्चर अलग है, Scholarship सभी सैनिक स्कूल्स में उसका प्राविधान है, लेकिन आपको उस स्कूल से पता करना पड़ेगा, आपको खुद करना पड़ेगा। वो जिन मैडम से सुबह मेरी बात हुई वो कह रही है हम क्यों मेल भेजें, आप नहीं, आप ही भेजेंगे, आपके बच्चे ने जाना है वहाँ पर। मैं तो केवल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाता हूँ। इन्फॉर्मेटिव वीडियोस का मतलब ये होता है कि आपको इन्फॉर्मेशन होना चाहिए कि ये चीज़ संभव है। आपने आरटीआई, ऑनलाइन आरटीआई करना है, आपने मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस चुनना है, उसमें सैनिक स्कूल या मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से दोबारा दूसरा डिपार्टमेंट में चुनना है और एड्रेस करना है चेयरमैन सैनिक स्कूल सोसाइटी के लिए, उनके लिए एक वो डालनी है आपने आरटीआई एप्लीकेशन, उसके साथ में वही एप्लीकेशन की कॉपी उस कंसर्न सैनिक स्कूल के लिए भी एड्रेस होनी चाहिए। तो आपने चेयरमैन साहब को रिक्वेस्ट करना है कि सर हमें जानकारी उपलब्ध कराई जाए, हिंदी में लिख के आप उसका पीडीएफ बना के अपलोड कर सकते हैं। नहीं आता है तो अपने नज़दीक के ई सेवा केंद्र में जाएं, वहाँ पर जो भी लड़का लड़की बैठे होंगे वहाँ पर जो है उनको बताना जी मेरी समस्या है, मुझे आरटीआई एप्लीकेशन देनी है, they will guide you. 100 रुपये 150 रुपये अपना सर्विस चार्ज लेते हैं, आपसे पैसे लेते हैं, वो आप खर्च कीजिए, लेकिन आपको बिल्कुल सही जानकारी ये सारे स्कूल प्रोवाइड कराएंगे। तो जैसा हमने पिछले वीडियो में बताया था, सैनिक स्कूल की जो फीस है वो 1.3 से 1.5, 1.8 लाख रुपीस तक है, आपने देखा। लेकिन जब हम एमओडी का शेयर कैलकुलेट करते हैं, जब हम फूड सब्सिडी कैलकुलेट करते हैं, तो 30-35 हज़ार रुपये का आपको फ़र्क पड़ता है। तो जब 1.3 बोलते हैं तो 1 लाख हो जाएगा, 1.8 है तो 1.5 लाख के करीब इतना फीस आपने साल में बच्चे के लिए खर्च करना है। और यदि आप इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में आते हैं तो उसमें देखने वाली बात क्या है कि आप अपनी स्टेट में ही उसका लाभ उठा सकते हैं। आपका बच्चा यदि दूसरे स्कूल में पढ़ रहा है, दूसरी स्टेट के स्कूल में पढ़ रहा है, वहाँ पर आपको लाभ नहीं है। इसको करने के लिए क्या है, आप सीधा सीपी ग्राम्स में जाएं। प्रधानमंत्री जो अपना मन की बात करते हैं वो कहते हैं कि भाई हमसे संवाद करें, आपने अपनी समस्या लिखनी है। अब कई पेरेंट्स कहेंगे कि हमें तो आता नहीं, ये तो सारा आपने इतना मुश्किल काम बता दिया, लेकिन बहुत सारे पेरेंट्स हैं जो पढ़े लिखे हैं, जिनको इन सुविधाओं का लाभ उठाना आता है, जिनको ये अपनी बात कहना आता है। मैं उन पेरेंट्स को रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ये भला काम समझकर पक्का करें और अपनी बात पीएमओ तक पहुंचाएं, ताकि आगे आने वाले वर्षों में आपको लाभ मिले या ना मिले, लेकिन आने वाले जो सैनिक स्कूल की जो पीढ़ियां हैं उनको आपके इस अच्छे काम का लाभ अवश्य मिलेगा। That is all in this video. Thank you, bye bye and जय हिंद।